जिन्दगी की कुछ करवी सचाई जो हमेशा आपको याद रखनी चाहिए लाइफ में हमेशा दो लोगों से दूर रहना चाहिए पहला बीजी और दुसरा घमंडी क्योंकि बीजी आदमी अपनी मर्जी से बात करेगा और दुसरा घमंडी जो आपको मतलब से याद करेगा गीता में लिखा है जब इनसान की जुरुरत पूरी हो जाती है तब इनसान की बात करने का तरीका बदल जाता है करवा है मगर सच है अगर कोई आपकी बात नहीं समझता तो समझाईए मत केम की कुछ बात ऐसी होती है जो समझेने से नहीं बलकि खुद पर बीतने से आती है रोटी खाने में तभी अच्छी लगती है जब उसे दोनों तरब से सेका जाए ठीक उसी परकार, जीवन में रिष्टे तभी अच्छे लगते हैं, जब उसे दोनों तरफ से निभाया जाए खुसी देने वाले भले अपने ना हो, मगर दुख देने वाले हमेशा अपने होते हैं किसी ने क्या खूब कहा है, वो इनसान आपका मोल कभी नहीं समझेगा, जिसके लिए हमेशा आप हाजिर हो जाते हो किसी ने पूछा, इस दुनिया में अपना कौन है, मैंने हसकर जबाब दिया, वक्त, अगर वक्त सही हो, तो सभी लोग अपने होते हैं अगर वक्त गलत हो, तो सभी अपने भी पढ़ाय हो जाते हैं यह कलियूग है जनाब, यहां जूठे को मोका और सच्चे को धोखा दिया जाता है अपने वो होते हैं, जिने हमारे दर्द का अहसास हो, वरना हाल चाल तो रास्ते में जाते हुए लोग भी पूछ लेते हैं गाइज कैसा लगा है यह वीडियो, कॉमेंट करके कॉमेंट सेक्षन में जरूर जबाब दिजिएगा क्योंकि आपका एक कमेंट हमारा मनोबल को बढ़ाता है तब तक मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए जहिन, बंदे मातरम